रीट लेवल टू को बहाल करने की मांग कर रहे हैं, रीट लेवल वन के लिए इस पर भी मैं चर्चा करने से पहले मैं कुछ पॉजिटिव चीज बताना चाहूँगा। जो नई सेकंड ग्रेड भर्ती का इंतजार करें, मैं सुबह एससीएस शिक्षा विभाग पवन कुमार गोयल साहब जो आईएएस अधिकारी से मैंने मुलाकात की थी, मेरे सामने उन्होंने कानाराम जी को फोन किया था जो निदेशक महोदय बीकानेर के, और उन्होंने कहा कि आज पूछा देंगे। शाम को उन्हें पता कर लिया कि वो 9000 पदों की जो अभ्यर्थना है, जो 9000 की घोषणा हुई थी सेकंड ग्रेड की अभ्यर्थना, वो आरपीएससी आज चली गई है। आज आरपीएससी चली गई है, जो सेकंड ग्रेड भर्ती का इंतजार करने वालों के लिए अच्छी खबर है। सेकंड ग्रेड की जो फ़र्स्ट ग्रेड की है, जो रोस्टर आरक्षण से संबंधित, रोस्टर से संबंधित वो कार्य बाकी था, तो उन्होंने कहा कि एक दो दिन में हो जाएगा, तो इसी वीक में अभ्यर्थना फ़र्स्ट ग्रेड की भी भिजवा देंगे, नहीं हुआ तो अगले वीक में चली जाएगी। जो फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड भर्ती का इंतजार कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों के लिए यह खबर है। कोशिश यही है, मैंने पहले भी ट्वीट किया था कि फरवरी मार्च में इसकी विज्ञप्ति जारी हो जाएगी। मार्च में यदि कोई कमी नहीं रही तो आपकी फरवरी में फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की विज्ञप्ति जारी हो जाएगी, और उस यदि कमी रही यानी कोई दिक्कत आई यानी कि टाइम लग गया, क्योंकि वो अभ्यर्थना आने के बाद उसको चेक भी करते हैं, तो फिर मार्च में आपकी विज्ञप्ति फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की जारी हो जाएगी। अब मैंने ये मांग की है, मैं अधिकारियों से आज मिलके आया हूं, तमाम मेरे साथ और भी अभ्यर्थी थे कि फ़र्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड और रीट पात्रता और शिक्षक भर्ती जो कर रहे हैं सब में समय बेरोजगारों को देना चाहिए। आज आरएस भर्ती में सिलेबस को बदलाव कर दिया गया। आरएस भर्ती में अतिरिक्त समय देने की मांग को लेकर राजस्थान विश्वविद्यालय में लोग धरने पे बैठे हैं, वो मांग कर रहे हैं। उनकी मांग को लेकर मैंने एजुकेशन मिनिस्टर बीडी कल्ला जी से मुलाकात की। कभी भी किसी भर्ती परीक्षा में तिथि बढ़ाने की मांग मैं नहीं करता हूं, क्योंकि दो दो ग्रुप होते हैं, लेकिन इसमें कुछ मैंने देखा कि इसमें सिलेबस अचानक बदला गया, जिसकी वजह से इनको अतिरिक्त समय मिलना चाहिए। इस संबंध में मैं शिक्षा मंत्री जी से मुलाकात की, सीएमओ में अधिकारियों से बात की। तो साथियों, अब मैं आपको आरएस भर्ती 2021 के लिए बताना चाहूंगा, जहां तक मेरी बात हुई है, सीएमओ के अधिकारियों का कहना यही है कि उन्होंने आरपीएससी में बात की। आरपीएससी के अधिकारियों का कहना है कि हमारा शेड्यूल जो हमने कैलेंडर जारी किया उसके अनुसार यदि हम आगे बढ़ाते तो साल भर हम साल भर तक ये साल भर ये भर्ती लेट हो सकती है। ऐसे में आरपीएससी ने सरकार को नेगेटिव जवाब दिया है कि आ, सम, जो शेड्यूल जो जारी किया है, कैलेंडर जारी किया, यदि हम उसको बदलाव करते हैं तो साल भर तक ये आरएस भर्ती 2021 में देरी हो सकती है। इस कारण से उन्होंने मना कर दिया। अब आपका आंदोलन जारी है, अब इसका निर्णय सरकार को करना है, लेकिन आज की स्थिति यही है, आरपीएससी की तरफ से सरकार को यह कह दिया गया है कि शेड्यूल में जगह नहीं है, ये लेट हो सकती है, फिर समय पे नहीं हो पाएगी ये भर्ती, साल डेढ़ साल ये लेट हो सकती है, साल भर के लिए कहा साल भर ये लेट हो सकती है, ये आरपीएससी का कहना है। हालांकि मैं 18 तारीख को जा रहा हूं, आपकी बात मजबूती से आरपीएससी जो अध्यक्ष मैंने उनसे मुलाकात करके रखने की कोशिश करूंगा कि हाँ ये लोग बैठे हैं, इनके साथ न्याय किया जाए। लेकिन जो स्थिति मैं आप लोगों को अवगत कराना हूं, हालांकि न्यायालय में मामला है, न्यायालय प्रश्नों का जो विवाद को लेकर चल रहा है, न्यायालय इसमें कुछ कर दे वो अलग बात है कि न्यायालय इसमें क्या निर्णय करेगा, न्यायालय भी कुछ फैसला दे सकता है। साथियों, इसके अलावा जो मैं रीट पे बोल लेता हूं, फिर अन्य पे बोलूंगा। रीट बहाली को लेकर साथियों, कई लोग, कई लड़कियां, कई लड़के मुझे फोन कर रहे हैं, अभी भी फोन मेरा लाइव आने से पहले फोन आए थे। कई लोग फोन कर रहे हैं कि भाई साहब आपने भर्ती रद्द करवा दी, हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ कर दिया। कई लोग कह रहे हैं कि आप डेटा ओपन करने की मांग क्यों कर रहे हो। कई लोग कह रहे हैं कि आप रीट लेवल टू को बहाल करने में हमारा साथ दो। कई लोग कह रहे हैं सीबीआई की जांच में साथ दो। कई लोग कह रहे हैं कि आप लेवल फर्स्ट भी रद्द कराओ। यानी कि अलग अलग लोगों का अलग अलग मत, एक के लिए बोल लिया दूसरा गाली, यानी कि Upen Yadav को बीच में आना, यानी कि कुल मिलाकर अपने अपने निजी स्वार्थ के लिए जिस व्यक्ति ने 10 साल तक आप लोगों के लिए संघर्ष किया है, जिसमें लेवल टू का जो वेटेज जो सत्तर तीस था वो वो वेटेज हटवाया है, हर जगह आप लोगों का साथ दिया है। लेवल फर्स्ट वाले जो बीएसटीसी में मैंने उनका पहले साथ दिया था, अब तो न्यायालय में न्यायालय करेगा, लेकिन वो भी वो सब चीजों को भूल जाते हैं कि Upen Yadav ने किस किस का साथ दिया, नहीं ये कर दिया भैया। इसलिए मैं सीबीआई की जांच के अलावा कोई मांग नहीं करूंगा, ना रद्द करने की मांग करूंगा, ना बहाली की मांग करूंगा। मैंने एक बार भी रद्द करने की मांग नहीं की थी, क्योंकि मुझे पता है कई लोगों ने बड़ी मेहनत की है, क्योंकि मुझे पता है उनका दर्द और दुख मैंने देखा था। यह सरकार का निर्णय था, यह विपक्ष का हल्ला था। मैंने सीबीआई की मांग के लिए पहले भी की, की थी, आज भी कर रहा हूं। सीबीआई की मांग मैं इसलिए चाहता हूं कि इसमें कौन राजनेता है, कौन कौन लिप्त है, कौन सा गिरोह हमेशा के लिए खत्म हो जाए, राजनेता जेल के अंदर आ जाए, जिससे और कौन कौन सी भर्तियों में इन गिरोह ने ये बड़ा कांड किया, इसका खुलासा हो, आप लोगों को पता चले कि हाँ वास्तव में कितना बड़ा कांड हुआ है, कितना बड़ा घोटाला हुआ, ये सबके सामने है, इसलिए मैं सीबीआई की मांग कर रहा हूं। और एक चीज और बता दूं मैं कि जो लेवल टू बहाली की जो कर रहा है, सरकार ने अपना फैसला दिया, अब न्यायालय को देना है। यार अब मेरे हाथ में कुछ नहीं, कहीं बहाली के लिए हमारा साथ दो भैया, अब न्यायालय ही आपका साथ दे सकता है। हाँ एक चीज आपके लिए प्लस हो सकती है, कई कह रहे हैं रीट लेवल वन में पद बढ़ाने का साथ दो, कई कह रहे हैं रीट लेवल को रद्द करो। मैं रद्द के लिए पहले भी नहीं कहा था, मैं कहूंगा सीबीआई जांच इसलिए कर रहा हूं, सीबीआई जांच होगी क्योंकि अभी होगी तो कई लोगों को न्याय मिलेगा। और सरकार ने जो लेवल टू को रद्द किया तो कहीं ना कहीं उनके पास इनपुट कोई सूत्र होंगे कि वास्तव में पेपर लीक हुआ, नहीं तो सरकार ने 300 के लिए दावा किया था कि तीन चार सौ लोगों के पास ही गया, फिर कुछ ना कुछ तो कारण रहा होगा उन्होंने रद्द किया है। लेकिन आप लगता है आपको मजबूती है, तो मैं इतना कहना चाहूंगा कि सच को आंच नहीं है। आपको लगता है आपके साथ गलत हुआ, आप टॉपर हो, तो न्यायालय न्याय करेगा, तो न्यायालय पे विश्वास रखना चाहिए। लेकिन एक चीज और मैं कहना चाहूंगा, जो लोग लेवल फर्स्ट और सेकंड के हैं कि साथियों, सांसद साहब किरोड़ी बाबा ने दावा किया एक लाख तेईस हजार एक सौ चालीस ऊपर है। दूसरा लेवल फर्स्ट के लिए दावा किया अट्ठारह हजार लोग हैं जिनके एक सौ चालीस ऊपर है। तो कई लोग कंफ्यूज की स्थिति में, जिन लोगों के अच्छे नंबर आ रहे हैं लेवल फर्स्ट में, लेवल टू तो रद्द हो गई, लेकिन लेवल टू वाले भी अवसाद में इतने नंबर कैसे आ गए? सच क्या है? लेवल फर्स्ट में जो है कि मेरे 125 है, किसी के 132 है, किसी के 130 है, वो भी कह रहे हैं कि लेवल रद्द नहीं हुई, लेकिन हम लोग लड़ तो रहे हैं, पदों की संख्या भी नहीं बढ़ रही है, लेकिन कट ऑफ़ 135 से ऊपर चलेगी तो हमारा क्या होगा? कई लोग ये सोच रहे हैं कि पेपर लीक हुआ या नहीं हुआ, किसके नंबर क्या है या कुछ नहीं है। कई क्या होता है कि गाँव में मान लीजिए रमेश है, ठीक है, रमेश को पता है, रमेश ने पूरी मेहनत की है, लेकिन रमेश को पता है मुकेश ने कोई मेहनत नहीं की, वो जुगाड़ कर रहा था, वो कह रहा कि मैं तो पेपर लाऊँगा। अब अभी तक ये पता नहीं कि मुकेश के नंबर कितने हैं। तो हम लोग जो डेटा सार्वजनिक करें, जो लोग हैं, जो लेवल फ़र्स्ट और सेकंड के जो मेरा इस लाइव को देख रहे हैं, हम 18 तारीख को सुबह 10 बजे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के बाहर मैं धरना प्रदर्शन के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि आरपीएससी अध्यक्ष भी अन्य जो आरएस भर्ती हो, चाहे वरिष्ठ अध्यापक भर्ती 2016 अन्य मामलों को लेकर उनसे 12 बजे मुलाकात करेंगे, लेकिन पहले 10 बजे वहाँ प्रदर्शन होगा कि डेटा ओपन हो, आपकी गलतफहमी निकले, डेटा ओपन होगा तो पता लग जाएगा रमेश को कि मुकेश के कितने नंबर आए फिर तो पता लग जाएगा इसने जुगाड़ किया है और नंबर आया, ऐसे कई लोग पकड़े जाएँगे। कई लोग कह रहे हैं कि आप डेटा ओपन क्यों करवा रहे तो वो लोग डर रहे हुए हैं कि मेरी पोल ना खुल जाए। साथियों, डेटा ओपन होगा, मान लीजिए डेटा ओपन होगा जिसके 125, 130, 128, 132 नंबर आ रहे हैं, 135 नंबर आ रहे हैं, उनको भी पता लग जाएगा कि वास्तव में 140 ऊपर कितने हैं, मेरा नंबर आएगा कि नहीं आएगा, पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ, किस किस तक गया, कितना घपला, वो भी उनको सच्चाई का पता लग जाएगा। लेवल टू में पता लग जाएगा कि जो 300 का आंकड़ा सरकार ने बताया है और सांसद साहब ने बताया एक लाख तेईस हजार, जो आंकड़ा बताया वो सही है गलत है, कौन झूठा है कौन सही है, सारे सच्चाई सामने आ जाएगी। डेटा ओपन होगा तो आत्मसंतुष्टि हो जाएगी, हाँ यार इतने लोगों के पास 140 नंबर आए, इसका मतलब सरकार ने भर्ती को रद्द किया तो सही किया क्योंकि हमारा नंबर आता ही नहीं, उनकी भी आत्मसंतुष्टि होगी। वही रीट लेवल वन जिनका अभी तक कट ऑफ़ जारी नहीं हुई, यदि डेटा ओपन हो जाता है तो उनकी भी आत्मसंतुष्टि हो जाएगी। इसलिए साथियों मान लीजिए डेटा 140 ऊपर कम आता है तो आप उस डेटा को हाई कोर्ट में भी रख सकते हो। डेटा हमने ले लिया हो, मान लीजिए जो डेटा हमें परिणाम मिल जाएगा रीट का लेवल फ़र्स्ट और सेकंड का, वो आपके न्यायालय में भी काम आ सकता है, न्यायालय में भी काम आ सकता है, आप मजबूती से अपनी लड़ाई लड़ सकते हो। इसलिए साथियों हम सबको मिलकर जो तमाम लोग रीट लेवल फ़र्स्ट और सेकंड से है वो डेटा सार्वजनिक करवाने के लिए 18 तारीख को सुबह 10 बजे माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर पहुँचे, मैं पहुंचूँगा। हम सब मिलकर वहाँ मीडिया भी रहेगी, हम सब मिलकर आवाज मज़बूत करेंगे जिससे डेटा सार्वजनिक किया जाए कि हकीकत क्या है, कौन झूठ बोल रहा है कौन सच बोल रहा है। क्योंकि डेटा ओपन होगा तो आप सबको जो रीट लेवल फ़र्स्ट की जो भर्ती को बचाने के लिए लड़ रहे हैं उनको पता लग जाएगा कि मुझे बचाना चाहिए कि नहीं बचाना चाहिए, उनकी गलतफहमी दूर हो जाएगी।